और भाटपा नहीं चाती कि दिल्ली वासियों को फिरी बिजली मिले इसलिए उपराजपाल ने शड़ियंत रचा है मुखमंत्री अरबिंद केजरीबाल ने कहा कि गुजराद के लोगों को आपकी फिरी बिजली गारंटी खूब पसंद आ रहा है इसलिए बीजेपी दिल्ली में फिरी बिजली रोकना चाती है दिल्ली के लोग भरोसा रखना मैं आपकी बिजली किसी हालत में रुकने नहीं दूँगा केजरीबाल ले कहा कि गुजराद के लोगों को बिजवास दिलाता हूँ कि सरकार बनने पर एक मार से आपकी बिजली फिरी होगी हर चीज का इतना टेक्स लगा दिया गया है महेंगाई बड़ी है लोगों का खून चूस रहे हैं अगर ऐसे में लोगों को बिजली फिरी करके थोड़ी रात देता हूँ तो भाजपा को बरदाश्ट नहीं होता है आमादी पार्टी के वरिष्ट निता और विधायक सौरभ भारदवाज ने मुख्याले पर पिरेश बारताकर संबोदित करती हूए कहा कि भारती जनता पार्टी को ना जाने क्या समस्या है हर बड़े तोहार पर कोई ना कोई संकट पैदा कर देती है उन्होंना आरोप लगाया कि दिल्ली के उपराजपाल ने भाजपा के एक शड़ियंत में शामिल होकर वो काम किया है जिसकी कोशिच भाजपा कई जालों से कर रही थी पिछले कुछ बर्सों से देखा जा रहा है कि आम आदमी खास तोर पर कमजोर बग के लिए सबसिटी और सौलियते खत्म करने का भाजपा का प्रियास है इसके तहट पहले सुपरिम कोट में भी एक जनहित याचका दैर कर दी गई थी आमादी पार्टी के वरिष्ट निता सौरग भारदाज ने बीजेपी पर निशाना साथ तुओ कहा कि गुजरात में आमादी पार्टी के विजयरत को रोकने के लिए भाजपा ने दिल्ली में मुप्त बिजली खत्म करने का बड़ा शर्यंत रचा है दिल्ली में करीब 56 लाग उद्वक्ताओं में से 30 लाग का बिजली का बिल शून आता है गुजरात में हर शहर और गाउं में चर्चा है कि दिसंबर में आमादी पार्टी के सरकार बनेगी भारदाज ने आरूप लगाया है कि बाचपाने देश में कई योजना को खत्म करवाने की साजिस उनमें मुफ्त सिक्षा, मुफ्त स्वास्त सेवाईं, दिल्ली और पंजाब में मुफ्त बिजली, दिल्ली में महलाओं, मुफ्त बस यात्रा जैसी योजना शामिल है कमजोर बर्क्यो मिल रही मुफ्त सुबदा को रेवली कहकर गरीवी का मदाग उडाया गया है भारदाज ने आरूप लगाया है कि दिल्ली के उपराजपान ने कोरोना के चलते आर्थिक तंगी जहल रहे दिल्ली के लोगों के खिलाब एक बड़ा शर्यंत रचा है जिससे बहें हर्गिस कुबूल नहीं करेंगे और नहीं इसे दिल्ली की जनता कुबूल कर रही है